स्वागत है आपका देवियों और सज्जनों, Kaun Banega Crorepati में। चलिए इस खेल को आगे बढ़ाते हैं। तो आपको समझ आ ही गया होगा मैं किसकी बात कर रही हूँ। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ हमारे Big B की। तो आज स्पेशल न्यूज़ में आपको बताऊंगी Big B के शो Kaun Banega Crorepati टीवी शो के बारे में। सोनी टेलीविज़न चैनल पर प्रसारित होने वाला रियलिटी शो Kaun Banega Crorepati के सभी करोड़पति विजेताओं की कहानी जानेंगे, इन लोगों ने जीत की रकम से क्या-क्या किया। तो आइए जानते हैं सबसे पहले ग्यारहवें सीज़न तक के KBC की विजेताओं के बारे में। तो ग्यारहवें सीज़न के विजेता थे सनोज, जिन्होंने कभी महानगर नहीं देखा था। उनके पिता एक किसान थे, लेकिन पिता ने उन्हें पढ़ाने के लिए काफ़ी मेहनत की। गांव में सरकारी स्कूल के हालात अच्छे नहीं थे, वो प्राइवेट स्कूल में पढ़े। सनोज ने बीई की पढ़ाई की है। इसी दौरान उनका कैंपस प्लेसमेंट हुआ। सनोज का सपना आईपीएस बनने का था, जिसकी वे तैयारी भी कर रहे थे। एक करोड़ रुपए जीतने वाले सनोज का कहना है कि उन्होंने कभी महानगर ही नहीं देखा था। फिर बात करते हैं KBC 10 के विजेता की। वह थी बिनीता जैन। आसाम के गुवाहाटी की रहने वाली बिनीता ने शो पर एक करोड़ रुपए जीते। सात करोड़ के जैकपॉट सवाल का जवाब सही पता होते हुए भी बिनीता ने रिस्क ना लेते हुए शो को छोड़ने का फैसला किया। बिनीता अभी क्या कर रही हैं, उनके बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो KBC 9 जीता जमशेदपुर की रहने वाली अनामिका मजुमदार ने। इस सीज़न की पहली करोड़पति अनामिका बनी। KBC 9 में अनामिका ने एक करोड़ रुपए जीते। बता दें कि वे सात करोड़ के जैकपॉट सवाल पर आकर अटक गई थी, लेकिन शो के क्विट करने के बाद जो उन्होंने उत्तर दिया वह सही निकला। इस जीती हुई बड़ी रकम से दो बच्चों की मां अनामिका फेथ इन इंडिया नामक एनजीओ चलाती है। फिर बात करते हैं KBC season 8 की, जिसके विजेता थे अजीत और सार्थक नरूला। दिल्ली के रहने वाले दोनों भाइयों ने KBC में आने से पहले कड़ी मशक्कत की। इन्होंने शो में सात करोड़ रुपए जीते थे, जिससे उन्होंने अपनी मां के कैंसर का ट्रीटमेंट करवाया था। आज दोनों इसी जीती हुई रकम को इन्वेस्ट कर बिजनेस चला रहे हैं। फिर बात करते हैं KBC 7 के विजेता की। राजस्थान के रहने वाले पेशे से टीचर ताज मोहम्मद रंगरेज ने पाँच करोड़ रुपए के सवाल पर अटक कर खेल से क्विट कर दिया। हालांकि उन्होंने एक करोड़ रुपए की बड़ी रकम जीती थी। इस रकम से उन्होंने अपनी बेटी की आंखों का इलाज करवाया, साथ ही गांव में दो अनाथ लड़कियों की शादी भी करवाई और एक घर भी खरीदा। फिलहाल वे क्या कर रहे हैं इसकी कोई जानकारी हमारे पास नहीं है।
फिर बात करते हैं KBC छः के विजेता की। KBC छः के विजेता बने सुनमीत कौर, जिन्होंने अपने पैसों से एक बड़ा सपना पूरा किया। उन्होंने KBC में जो कहानी सुनाई, उनके मुताबिक उनके ससुराल वाले उन्हें फैशन डिज़ाइनिंग आगे करियर के लिए मदद नहीं कर रहे थे, लेकिन अपने ज्ञान की बदौलत उन्होंने अपना करियर बनाया। अब बात करते हैं KBC पाँच के विजेता की। सुशील कुमार ने पाँच करोड़ के सवाल का न केवल सही जवाब दिया, बल्कि Amitabh Bachchan को भी दांतों तले उंगलियां दबानी पड़ी। यह कंटेस्टेंट अब तक का सबसे चर्चित कंटेस्टेंट रहा है। सुशील मनरेगा में छः हजार रुपये की नौकरी पर काम किया करते थे। इनामी राशि से सुशील ने अपने पुश्तैनी घर की मरम्मत करवाई और भाइयों का बिजनेस भी शुरू करवाया। KBC में पाँच करोड़ रुपए जीतने वाले सुशील कुमार ने बताया कैसे इसके बाद उनकी बर्बादी शुरू हो गई। सुशील ने अपनी आप बीती सुनाई कि वह कैसे KBC में जीतने के बाद उनके जीवन का बुरा दौर शुरू हो गया, कैसे उन्हें शराब और सिगरेट की बुरी लत लग गई। उन्होंने बताया कि KBC की जीत के बाद लाइफ काफ़ी मुश्किल हो गई, वे लोकल सेलिब्रिटी बन गए। ऐसे में उन्होंने महीने में 10 से 15 दिन बिहार में कहीं ना कहीं कार्यक्रम में जाना शुरू कर दिया। पढ़ाई लिखाई बिल्कुल छूट गई। मीडिया को लेकर वे काफ़ी सीरियस हो गए। बताने के लिए लगातार नया बिजनेस करने लगे, जिसमें काफ़ी पैसा डूब गया। सुशील ने बताया कि इसी दौरान उनके गुप्त दान देने का चस्का लग गया। वह काफ़ी पैसे दान में देने लगे। इस बीच कुछ ऐसे लोग भी उनके साथ जुड़े जो उन्हें ठगने लगे। चापलूस लोगों संग उन्हें संबंधों को लेकर पत्नी ने टोका भी। इसके चलते पत्नी से भी रिश्ते खराब हो गए। परिचय के साथ दोस्ती भी बढ़ी और सुशील को शराब और सिगरेट की लत भी लग गई। इसके बाद निर्देशक बनने का सपना जागा। इस सपने को लेकर वह मुंबई पहुंच गए। वहां पहले टीवी में काम करने की सलाह दी गई। इसके बाद प्रोडक्शन हाउस में काम किया, लेकिन वह भी छोड़ दिया। सुशील लिखते हैं कि मुंबई में उन्होंने खूब फिल्में देखी और किताबें पढ़ी। इस दौरान खुद को समझने का मौका मिला। इसके बाद वह बिहार वापस आ गए और टीचर की नौकरी के लिए तैयारी की। सुशील ने बताया कि अब वह एक टीचर हैं और साल 2016 से शराब नहीं पी, सिगरेट की लत भी छूट गई। वेल, पैसा आदमी का दिमाग खराब कर देता है और यही कुछ हुआ सुशील कुमार के साथ। वेल, अब उनकी लाइफ सुधर गई है, उसके लिए हम खुश हैं। अब बात करते हैं KBC चार की विजेता की, जो थी राहत तस्लीम। वह झारखंड से आई थी और राहत बेहद गरीब परिवार से आई। उन्होंने बताया कि जब वह अपनी मेडिकल एंट्रेंस की तैयारी कर रही थी तो उनकी शादी कर दी गई, लेकिन उन्होंने KBC में जाने का मन बनाया और शो को जीत कर आई। फिलहाल राहत गारमेंट्स का काम कर रही है।
फिर बात करते हैं KBC तीन के विजेता की। तो तीसरे सीज़न को Shahrukh Khan ने होस्ट किया था। इस शो में कोई भी कंटेस्टेंट विनिंग अमाउंट तक नहीं पहुंच पाया और शो की गिरती टीआरपी के चलते बीच ही में शो को बंद करना पड़ा। फिर बात करते हैं KBC दो के विजेता की। KBC दो में Amitabh Bachchan KBC जूनियर को होस्ट कर रहे थे। ये सीज़न साल 2001 में लॉन्च किया गया था। रवि मोहन सैनी ने हॉट सीट पर बैठ के बाजी मारी। रवि की उम्र उस वक्त 14 साल की ही थी। इसके बाद रवि ने कड़ी मेहनत कर आईपीएस ऑफिसर बन गए। फिर बात करते हैं KBC एक के विजेता की। साल 2000 में शुरू हुए Kaun Banega Crorepati के पहले सीज़न में हर्षवर्धन नवाठे ने बाजी मारी थी। वह मिडिल क्लास फैमिली के थे। उसी दौरान हर्षवर्धन सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे थे और 27 साल के थे। आज हर्षवर्धन शादीशुदा हैं और उनके दो बच्चे हैं। उन्होंने सिविल सर्विसेज की तैयारी छोड़ यूके यूनिवर्सिटी में एमबीए किया और प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं। अब बस इंतज़ार है KBC तेरह के करोड़पति से मिलने का। जी हाँ, तो आज Big B के स्टाइल में लूँगी विदाई। मेरी तरफ मत देखिए तो मैं आपकी कोई सहायता नहीं कर पाऊंगी। क्या करेंगे आप इतने रुपयों का? समय गया आ गया है आपसे विदा लेने का। यहाँ लेते हैं छोटा सा ब्रेक, फिर मिलूंगी आपसे ऐसे ही चटपटी गॉसिप्स के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए, अपने अपने घर में रहिए और मज़ा लीजिए मेरे स्पेशल न्यूज़ का।